नारायण नारायण। आज हम पढ़ रहे हैं श्री राम श्री कृष्ण मानस एवं गीता का तुलनात्मक विवेचन, भाग दो बाय डॉक्टर श्री रामकिंकरजी महाराज। आज के चैप्टर का नाम है रामचरित्र में गीता के समस्त योग। श्री राम शरणम मम। धर्म रथ में जो चार घोड़े हैं, उन पर लगाम के लिए जिस रस्सी की आवश्यकता है, वह रस्सी तिहरी होनी चाहिए। वह तीन सद्गुणों की मिलाकर बनाई गई रस्सी है। उन तीन सद्गुणों के नाम हैं क्षमा, कृपा, समता, रजुजोरे। क्षमा, कृपा और समता। इस प्रकार धर्म रथ में समता का नाम तो लिया गया, पर समता का विस्तार नहीं किया गया है। पर गीता में समत्व पर बहुत अधिक बल दिया गया है। भगवान कृष्ण अर्जुन के समक्ष समत्व का प्रतिपादन करते हुए कहते हैं, समत्वम योग उच्यते अर्जुन। वस्तुतः समत्व ही सच्चा योग है और जो समत्व में स्थिति है, वही सच्चा पंडित है। उस समत्व की परिभाषा करते हुए भगवान श्री कृष्ण और भी स्पष्ट शब्दों में कह देते हैं कि विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गविहस्तनी शुनि चैष्व श्वपाके च पंडिता समदर्शिनः। जो व्यक्ति विद्वान ब्राह्मण से लेकर चांडाल कहे जाने वाले तक तथा पशुओं में गायें, हाथी आदि जितने भी हैं और संसार में जितने भी जड़ चेतन पदार्थ हैं, सब में एकत्व का दर्शन करता है। सच्चा समत्व उसी में है। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को बार बार यह उपदेश देते हैं कि व्यक्ति जो कर्म करे उसमें कृतित्व ना हो, अपितु स्वयं में अकृतित्व का बोध होना चाहिए। यस्य न अहंकृतो भावो बुद्धिर्यस्य न लिप्यते, हत्वापि स इमान् लोकान् न हति न निबध्यते। तो भगवान श्री कृष्ण जिस अकृतित्व में स्थित होने की प्रेरणा अर्जुन को देते हैं, उस अकृतित्व का बड़ा ही विलक्षण स्वरूप भगवान राम अपने चरित्र के माध्यम से संसार के समक्ष प्रकट करते रहते हैं। कर्म के साथ दो ऐसे दोष जुड़ गए हैं जो कर्म करने वाले व्यक्ति के जीवन में अकल्याण की सृष्टि कर देते हैं। उनमें से एक तो है कृतित्व, मैं कर्म करने वाला हूँ, और दूसरा है फलाकांक्षा। इस कर्म के बदले में हमें यह फल मिलना चाहिए। किंतु भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को यही उपदेश देते हैं कि कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, तुम फल की आकांक्षा छोड़कर और यस्य नाहंकृतो भावो, कर्तृत्व का परित्याग करके कर्म करो। जो बात वे अर्जुन से कहते हैं, उसको क्रियान्वित करके श्री राम के रूप में दिखाते हैं। रामचरितमानस के बालकांड में प्रसंग आता है कि जनक नंदिनी श्री सीता के विवाह के लिए महाराज श्री जनक ने यह प्रतिज्ञा की है कि जो व्यक्ति भगवान शंकर के इस प्रख्यात धनुष को तोड़ेगा, उसी को मैं अपनी पुत्री अर्पित करूँगा। महाराज श्री जनक जी की यह प्रतिज्ञा बड़ी रहस्यपूर्ण है, क्योंकि ऐसी प्रतिज्ञा साधारणतया पुराणों में भी किसी प्रसंग में नहीं पाई जाती। इस प्रसंग में दूसरी विलक्षणता यह दिखाई देती है कि प्रतिज्ञा पूर्ति का फल क्या मिलने वाला है। उसका प्रलोभन देते हुए जनक के बंदीगण यह कहते हैं कि शंकर जी का धनुष, गरऊ कठोर विदित सब काहू, जिसे देखकर रावणु बानु महाभट मारे, देखी सरासन गम ही सिधारे। रावण बाणासुर भी अपने अपने घरों को लौट गए, उसे जो व्यक्ति तोड़ देगा, त्रिभुवन जय समेत वैदेही, बिनिही विचार बरई हठ तेही। श्री सीता बिना विचार के ही उसका वर्ण कर लेंगी। जनक की इस प्रतिज्ञा का अभिप्राय क्या है? साधारण दृष्टि से जनक की यह प्रतिज्ञा बड़ी विचित्र सी मालूम होती है। परशुराम ने तो जनक जी को जड़ की उपाधि दे ही दी। परशुराम जी जब वहाँ आए और उन्होंने धनुष को टूटा हुआ देखा तो उन्होंने जनक जी से यही कहा कि कहूँ जड़ जनक धनुष के ही तोड़ा। अरे मूर्ख जनक, बतला कि यह धनुष किसने तोड़ दिया? अगर कोई परशुराम जी से पूछ दे कि आप जनक को मूर्ख क्यों कह रहे हैं तो परशुराम जी का तात्पर्य यह है कि भगवान शंकर के धनुष को तोड़ना बहुत बड़ा अनर्थ है और इस अनर्थ में सबसे बड़ी मूर्खता जनक की ही है, क्योंकि अगर जनक ने यह प्रतिज्ञा न की होती कि जो धनुष तोड़ेगा उसे मैं अपनी कन्या दूँगा तो धनुष तोड़ने की कोई चेष्टा ही नहीं करता। परशुराम ने कहा कि कितनी अद्भुत बात है कि इस जनक ने शंकर के धनुष की पहले तो पूजा की और बाद में उसे तुड़वा दिया। आज तक कहीं यह नहीं सुना गया कि व्यक्ति जिस देवता की पूजा करे, उसी को तुड़वाने में प्रसन्नता का भी अनुभव करे। इस प्रकार की प्रतिज्ञा क्यों की? इसके पीछे भी बड़ा मधुर संकेत है। पर भगवान राम ने इस प्रसंग के माध्यम से कर्म के साथ लगे हुए कर्तृत्व एवं फलाकांक्षा आदि दोषों का निराकरण कैसे किया जाता है, इसे अपने चरित्र के द्वारा प्रकट किया है। जिस समय परशुराम जी ने महाराज श्री जनक से पूछा कि धनुष किसने तोड़ा, तब जनक तो भय के मारे नहीं बोले, किंतु भगवान राम ने उत्तर देना प्रारंभ किया। भगवान श्री राघवेंद्र यह भी कह सकते थे कि धनुष मैंने तोड़ा है, लेकिन भगवान श्री राघवेंद्र ने यह नहीं कहा। आगे चलकर लक्ष्मण जी भी यही कहते हैं कि भगवान श्री राम ने तो वस्तुतः धनुष तोड़ने की कोई चेष्टा ही नहीं की। परशुराम जी प्रारंभ में यह समझ नहीं रहे थे कि यह तो छोटे मुँह बड़ी बात है। इतना बड़ा धनुष क्या बिना तोड़े टूट सकता है? बिना चेष्टा किए क्या कोई व्यक्ति धनुष को उठा सकता है? क्योंकि परशुराम जी की मान्यता यह है कि अगर कृतित्व नहीं होगा तो कर्म कैसे होगा? यह बात अधिकांश व्यक्तियों के मन में रहती है कि कर्म करने के पूर्व जब तक हम कर्म करने का संकल्प नहीं लेंगे, जब तक यह नहीं मानेंगे कि यह कर्म हमें करना है, तब तक वह कर्म हमसे कैसे होगा? साथ साथ लोगों के विचार में यह बात भी रहती है कि किसी न किसी फल की आकांक्षा से प्रेरित होकर ही तो हम कर्म करेंगे, क्योंकि जीवन में जब तक किसी प्रकार का परिणाम पाने की इच्छा नहीं होगी, तब तक हम सही अर्थों में कर्म की दिशा में अग्रसर कैसे होंगे? समाज में साधारण व्यक्तियों को ही नहीं, अपितु बड़े से बड़े बुद्धिमान व्यक्तियों को भी यह भ्रम हो जाता है कि बिना कर्तृत्व और बिना फलाकांक्षा के कर्म नहीं होता। लेकिन इस प्रसंग का उद्देश्य वस्तुतः यही बताना था कि बिना कर्तृत्व तथा बिना फलाकांक्षा के भी कर्म हो सकता है। धनुष तुड़वाने की प्रतिज्ञा के पीछे भी जनक के अंतःकरण में बड़ी अनोखी भावना विद्यमान थी। शंकर जी का धनुष वस्तुतः कृतित्व के अहंकार का ही प्रतीक है, क्योंकि इस संसार में अगर सबसे बड़ा अहंकार कहीं है, समग्र अहंकार कहीं है तो वह शिव में ही विद्यमान है। इसीलिए उनका परिचय देते हुए रामायण में कहा गया कि अहंकार शिव, और यह ठीक भी है, क्योंकि जिसके नेत्र खुलते ही सारी सृष्टि का विनाश हो जाता है, जो साक्षात महाकाल है, उनसे बढ़कर और कौन हो सकता है? वे साक्षात महाकाल इसी धनुष के द्वारा संहार करते हैं। इसका अभिप्राय है कि संहार के देवता शंकर जी का कृतित्व ही धनुष के रूप में दिखाई दे रहा है। किंतु जनक की प्रतिज्ञा है कि जो इस धनुष को तोड़ देगा, उसी के साथ श्री सीता जी का विवाह होगा। जनक ज्ञानी हैं और ज्ञान की कसौटी यह है कि जीवन का कृतित्व खंडित हो गया है कि नहीं। इस तरह महाराज जनक की प्रतिज्ञा उनके ज्ञान के अनुकूल ही थी। एक ज्ञानी तथा वेदांती को जैसी प्रतिज्ञा करनी चाहिए थी, वैसी प्रतिज्ञा उन्होंने की। इस प्रकार धनुर्भंग का अर्थ है कृतित्व का विनाश। किंतु जनक के यहाँ आने से पूर्व धनुष की जो गाथा है, उसका आध्यात्मिक पक्ष भी अत्यंत महत्वपूर्ण है।
वर्णन आता है कि त्रिपुरासुर नामक दैत्य से जब सब हार गए, तब भगवान शंकर ने इसी धनुष की सहायता से उसे हरा दिया। उसके बाद भगवान शंकर ने इस धनुष का त्याग कर दिया। यही भगवान शंकर की महानता है, क्योंकि धनुष के त्याग का अर्थ है कर्तृत्व का परित्याग। इसके पीछे भगवान शंकर का यही संकेत है कि जब धनुष का कार्य पूरा हो गया, तब उसे पकड़े रहने की कोई आवश्यकता नहीं है। भगवान शंकर इस धनुष के द्वारा संहार करते हैं। संहार का अर्थ है मुक्ति। गोस्वामी जी से किसी ने पूछा, महाराज, धनुष इतनी सरलता से कैसे टूट गया? गोस्वामी जी ने कहा, भाई, मुझे तो लगता है कि जनुह तो पुरारी पढ़ायो। भगवान शंकर ने इस धनुष को पहले ही पढ़ा दिया था और उस पढ़ने शब्द के पीछे भावना बड़ी दिव्य है। धनुष के दो भाग होते हैं। एक भाग तो धातु या हड्डी अथवा लकड़ी इत्यादि का बना हुआ होता है और दूसरा भाग रस्सी के रूप में होता है, जिसे बांधा जाता है। यद्यपि धनुष के द्वारा बड़े बड़े काम होते हैं, विजय मिलती है, पर जब तक उसमें डोरी न चढ़ा दी जाए, उसे डोरी से न बाँध दिया जाए, तब तक उसे चलाया नहीं जा सकता। एक बार धनुष ने भगवान शंकर से पूछा, महाराज, यह तो आपका बड़ा विचित्र न्याय है कि आप सबको मुक्ति बांटते हैं, पर मुझे बांधते हैं। महाराज, मुझे भी कभी मुक्ति मिलेगी या नहीं? क्या जीवन भर मेरा इस रस्सी से बंधन ही होता रहेगा? मेरा यह गुण बंधन छूटेगा या नहीं? क्योंकि संस्कृत में गुण शब्द के दो अर्थ हैं, एक तो गुण तथा दूसरी वह रस्सी जिससे धनुष में बांधा जाता है। और बस इसी गुण रस्सी में ही तो कर्म का सारा रहस्य छिपा हुआ है। भगवान राम तथा परशुराम का वार्तालाप यद्यपि बहिरंग दृष्टि से तो ऐसा लगता है कि जैसे तू तू मैं मैं वाला वार्तालाप है, पर अंतरंग दृष्टि से परशुराम जी की जिज्ञासा यह है कि कर्म में सफलता प्राप्ति के बाद क्या यह संभव है कि व्यक्ति में उसका अभिमान न हो। उनको लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है कि व्यक्ति में गुण हो और गुण का अभिमान न हो। पर भगवान श्री राघवेंद्र उन्हें बताते हैं कि ऐसा हो सकता है और ऐसा कब हो सकता है, इसके लिए भगवान राम जो वाक्य कहते हैं वह श्री रामचंद्र की युक्ति ही नहीं वरन सत्य है। इसीलिए गोस्वामी जी ने भगवान श्री राम की वाणी के लिए शब्द लिखा कि सुनो मृदु गूढ़ वचन रघुपति के।
सत्य तो यह है कि धनुष चाहे कितना भी शक्तिशाली क्यों ना हो, यदि उसने स्वयं में संहार के कृतित्व को स्वीकार कर लिया तो उसे बंधन में, गुण बंधन में पड़ना ही पड़ेगा। इसे दूसरी भाषा में हम चाहे त्रिगुण का बंधन कह लें या जीवन में गुणों का बंधन कह लें, किंतु यह निश्चित है कि जहाँ गुण हैं वहाँ गुणाभिमान होने की संभावना तो है ही, और जहाँ गुण का अभिमान है वहाँ बंधन अवश्यंभावी है। भगवान राम ने परशुराम जी से कहा, महाराज, अगर मुझमें कोई गुण होता तो मुझमें भी गुणाभिमान होता, पर मुझमें तो कोई गुण है ही नहीं। परशुराम जी ने कहा, यह कैसे हो सकता है कि तुम में कोई गुण ही न हो? क्या गुण के बिना संसार का व्यवहार चल सकता है? भगवान राम ने कहा, महाराज, आप अच्छी तरह से देख लीजिए कि मुझमें कोई गुण नहीं है। परशुराम जी ने कहा कि फिर तुम काम कैसे चलाया करते हो? प्रभु ने मुस्कुरा कर कहा कि प्रभु, देव एक गुण धनुष हमारे। कहने के लिए मेरे पास भी एक गुण तो है, पर वह गुण भी मुझमें नहीं, अपितु मेरे धनुष में है। भगवान राम का अभिप्राय है कि व्यवहार चलाने के लिए गुण को स्वीकार तो किया जा सकता है, लेकिन व्यवहार समाप्त होने के बाद भी अगर हम गुण को पकड़े रहेंगे तब तो बंधन में पड़े बिना नहीं रहेंगे। इसीलिए भगवान राम के प्रसंग में बार बार आता है कि वे अपने धनुष में डोरी को सर्वदा नहीं बांधे रहते। यद्यपि धनुष उनके कंधे पर लटका रहता है, लेकिन भगवान राम डोरी को सर्वदा धनुष से खोले रहते हैं। और जब प्रभु को लड़ना होता है तो वे उस धनुष को पहले झुकाते हैं और फिर उसमें डोरी को बांध देते हैं। यही संकेत रामायण में स्थान स्थान पर प्राप्त होता है। भगवान श्री राम के सामने जब खरदूषण चौदह हजार राक्षसों की सेना लेकर आक्रमण करने के लिए आया, उस समय कोदंड कठिन चढ़ाई प्रभु भगवान राम धनुष को झुकाते हैं और फिर उसे रस्सी से बांध देते हैं। पर श्री राम सर्वदा सावधान रहते हैं, क्योंकि ज्यों ही युद्ध समाप्त हो त्यों ही यह डोरी उतार दी जाए। भगवान का अभिप्राय है कि अवगुणों का विनाश करने के लिए तो गुण की आवश्यकता है, पर अंत में होना यह चाहिए कि ना गुण रह जाए और न ही अवगुण, क्योंकि अगर गुण रह गया तो फिर उसका अभिमान भी नहीं जाएगा। डोरी चढ़ाने का अभिप्राय है व्यवहार में गुण की स्वीकृति, और कार्य हो जाने पर डोरी उतारने का अभिप्राय है गुणाभिमान का परित्याग। गीता में कृतित्व एवं फलाकांक्षा रहित कर्म का जो उपदेश दिया गया वही यहाँ पर क्रियान्वित होता है।
धनुष यज्ञ में जनक जी के बंदियों की घोषणा सुनने के बाद जितने कृतित्वाभिमानी और फलाकांक्षी राजा थे, वे सब के सब परिकर बांधी उठे अकुलाई, कमर में फेटा कसते हुए उठकर खड़े हो गए। पर गोस्वामी जी ने उनकी मनस्थिति बताते हुए कहा कि उठते समय वे बेचैन थे, परिकर बांधी उठे अकुलाई। अब धर्मरथ के संदर्भ में इस प्रश्न पर विचार करने से कि श्री सीता से विजयमाल पहनने में ये लोग असफल क्यों हो गए, एक अनोखा संकेत प्राप्त होता है। श्री सीता जी साक्षात भक्ति स्वरूपा हैं और जो शंकर जी का धनुष तोड़ देगा वही उनसे जयमाल पहनेगा। रामचरितमानस के उत्तरकांड में भक्ति को पाने के लिए जो क्रम बताया गया है उसका वर्णन करते हुए भुशुंडी जी कहते हैं कि बिरति चर्म असि ज्ञान मद, लोभ मोह रिपु मारि, जय पाई सो हरि भगति, देखु खगेश बिचारी। जिसके पास ज्ञान की तलवार है, वैराग्य की ढाल है और जो लोभ तथा मोह रूपी शत्रु को मारता है, उसी को विजय के रूप में अंत में भक्ति की उपलब्धि होती है। भगवान राम विभीषण से कहते हैं कि विजय के लिए रथ चाहिए और रथ के साथ दो पहिए जुड़े हुए हैं। ये यद्यपि उनके बीच में दूरी है, पर जब वे दोनों एक ही दिशा में चलेंगे तभी रथ आगे बढ़ेगा। दोनों पहियों को पूरी तरह ठीक होना भी अत्यंत आवश्यक है। इस संदर्भ में महाराज श्री दशरथ के रथ के एक पहिए की कील निकल जाने का प्रसंग बड़ा सांकेतिक है। महाराज दशरथ रथ पर सवार होकर जब युद्ध कर रहे थे, उस समय युद्ध स्थल में उनके रथ के पहिए की एक कील निकल गई। यह कील बहुत महत्वपूर्ण वस्तु है, क्योंकि उसके बिना रथ का पहिया रथ से अलग हो जाता है। महाराज दशरथ जैसा महापुरुष जिस रथ में बैठा हुआ है, वह भी धर्मरथ ही है। तो उनके रथ में कोई कमी थी क्या? इस प्रश्न का उत्तर देते हुए पुराणों में बड़ी सांकेतिक भाषा में यह कहा गया कि सारा रथ तो सुदृढ़ था, बस एक कील की कमी थी। पर सबसे बड़ी विडंबना यह है कि केवल एक कील की कमी का परिणाम उन्हें सबसे अधिक भोगना पड़ा। व्यक्ति की एक दुर्बलता ही सद्गुणों के बीच कील का स्वरूप है। महाराज दशरथ के जीवन में यह एक कील की कमी है सुंदरता के प्रति उनका आकर्षण। व्यंग आता है कि कील को गिरते हुए देखकर कैकई ने सोचा कि कील के निकल जाने से महाराज श्री दशरथ नीचे गिर पड़ेंगे, इसलिए उन्होंने अपनी दो उंगलियाँ कील की जगह धुरे में डाल दी।
जिससे पहिया नीचे गिरने से रुक गया। महाराज श्री दशरथ इस कार्य से गदगद हो गए। उन्होंने कहा, कैकई, तुम धन्य हो, अगर तुम न होती तो मैं भूमि पर गिरकर घायल हो जाता। तुमने मुझे बचा लिया। अतः मैं चाहता हूँ कि तुम इन दो उंगलियों के प्रयोग के फलस्वरूप दो वरदान मुझसे मांग लो। यद्यपि महाराज श्री दशरथ तो गदगद हो रहे थे, पर वास्तव में ये उंगलियाँ उचित लगी थी क्या? क्योंकि आगे चलकर उनके जीवन में सारा दुष्परिणाम इसी कील के कारण ही उत्पन्न हुआ। इस संदर्भ में बड़ी विचित्र बात यह है कि कैकई जी को दो वरदान मिले थे महाराज श्री दशरथ को घायल होने से बचाने के लिए। किंतु बाद में इन्हीं दो वरदानों ने महाराज श्री दशरथ के प्राण ले लिए। यह तो उसी तरह की बात हो गई कि जैसे किसी व्यक्ति को सौ रुपए की रक्षा के लिए पुरस्कार मिले, पर बाद में वह लाख रुपए चुरा ले। इसी प्रकार घायल होने से बचाने के पुरस्कार ने प्राण ले लिए। घायल हो जाते तो कम चोट आती, पर अब तो प्राण ही चले गए। महाराज दशरथ की सुंदरता के प्रति इतनी अधिक आसक्ति है कि वे इसी कारण युद्ध क्षेत्र में भी कैकई को साथ लेकर गए और यही आसक्ति अंत में उनके प्राण लेने की भूमिका बनी। अतः सद्गुणों का होना तो ठीक ही है, पर जीवन में उनका संतुलन हो यह परम आवश्यक है। धर्मरथ में कोई भी गुण अकेला नहीं है, बल्कि एक साथ दो दो चार चार की संख्या में है। केवल मात्र ईस भजन सारथी सुजाना ही अकेला है। जैसे धर्मरथ के पहिए का वर्णन करते हुए भगवान राम कहते हैं, सौरज धीरज ते ही रथ चाका। इसका अभिप्राय है कि व्यक्ति के जीवन में शौर्य भी चाहिए और धैर्य भी। वैसे तो शौर्य तथा धैर्य एक दूसरे से भिन्न प्रतीत होते हैं, पर भगवान राम का तात्पर्य है कि दोनों का संतुलन आवश्यक है। आगे चलकर सत्य तथा शील में संतुलन की बात कही गई कि सत्य शील दृढ़ ध्वजा पताका। उसके पश्चात बल विवेक दम परहित घोरे के माध्यम से बल विवेक, इंद्रिय दमन तथा परहित में संतुलन पर जोर दिया गया। इसका अर्थ है कि सद्गुणों का संतुलन अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि कई व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनमें कोई एक बड़ गुण बड़ा प्रबल होता है, पर उनके जीवन में अन्य गुणों के साथ जो असंतुलन हो जाता है वही उन्हें नीचे गिरा देता है। धर्मराज युधिष्ठिर के बारे में लोग बहुत वाद विवाद करते हैं। कई लोग कहते हैं कि इतने बड़े धर्मात्मा को जीवन भर कष्ट ही तो भोगना पड़ा, पर आप विचार कीजिए कि उन्होंने जो कष्ट भोगा वह धर्म के कारण भोगा कि अपनी कमी के कारण।
इतने बड़े धर्मात्मा होने के बाद भी उन्होंने जुए को धर्म मान लिया। इस तरह उन्होंने कष्ट को निमंत्रण धर्म के कारण नहीं, अपितु अपने माने हुए मिथ्या धर्म के कारण ही दिया। और जुआ भी उन्होंने खेला दुर्योधन के साथ। दुर्योधन के साथ जुआ खेलने पर जो तो दुर्योधन ही जीतेगा। भगवान कृष्ण ने गीता में अपना एक रूप बताते हुए कहा, द्यूतम छलयतामस्मि, छल करने वालों में मैं जुआ हूँ। इसे आप अन्य अर्थों में ना लें। वस्तुतः जुआ का अर्थ है छल करने का सबसे बड़ा साधन, और छल के सबसे बड़े साधन में तो छली ही जीतेगा। सत्यवादी कैसे जीत सकता है? अगर द्यूत वाली यह कमी युधिष्ठिर के जीवन में न होती तो आगे चलकर जिस महान विपत्ति को उन्होंने भोगा, उससे वे बच जाते। इसका अभिप्राय है कि जिसके जीवन में सद्गुणों का संतुलन बना रहे, वही व्यक्ति श्रेष्ठ है। इसी प्रकार महाराज दशरथ के जीवन में भी संतुलन वाली एक कमी की ओर ही यह संकेत है। धनुष तोड़ने के लिए जो राजा आए हुए थे, जब वे धनुष तोड़ने चले तो उनके रथ का एक पहिया टूटकर धड़ाम से गिर गया। धनुष तोड़ने आए थे, इसका अर्थ ही है कि ये लोग अत्यंत शौर्य वाले हैं। पर जब वे चले तो गोस्वामी जी ने एक शब्द जोड़ दिया कि परिकर बांधी उठे अकुलाई, व्याकुल हो गए। इसका अभिप्राय है कि उनमें शौर्य तो था, पर धैर्य नहीं था। इसीलिए सबको मुँह के बल गिरना पड़ा और मुँह के बल गिरने से सबकी नाक टूट गई। इसलिए धनुष टूटने के बाद जब मूर्ख राजाओं ने कहा कि अगर इस राजकुमार से सीता जी का विवाह हो गया, तब तो हमारी नाक कट जाएगी। तो विवेकी राजाओं ने कहा कि जरा छू कर देखो, नाक है ही कहाँ जो कटेगी, क्योंकि नाक पिनाक ही संग सिधाई। राजा लोग व्याकुलता से उठकर धनुष के पास जाते हैं और पहला कार्य करते हैं, तमकी ताकी तकी गर्जना करते हैं। यहाँ गर्जना करने की क्या आवश्यकता है? क्या धनुष बिना गर्जना किए नहीं तोड़ा जा सकता है? किंतु इसका कारण राजाओं का अहंकारी स्वभाव ही है। इस कार्य के पीछे राजाओं के मन में यह भावना है कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं धनुष तोड़ दूँ, पर कोई मुझे देख ही ना पाए। इसलिए वे गर्जना कर अपनी ओर ध्यान आकृष्ट करते हैं। इसका तात्पर्य है कि उनमें शौर्य तो है, पर धैर्य नहीं है और साथ ही साथ कृतित्वाभिमान भी विद्यमान है। आगे चलकर वर्णन आता है कि उनमें सत्य और शील भी नहीं है, क्योंकि धनुष टूटने के बाद भी जब उनमें भगवान राम से युद्ध करने की कामना है, तब तो इसका अर्थ यही हुआ कि वे जनक की प्रतिज्ञा को भी मानने को तैयार नहीं हैं।
राजाओं का तात्पर्य है कि जब तक हमारे स्वार्थ की पूर्ति हो, तब तक तो सत्य सत्य है, पर स्वार्थ सिद्धि में जो सत्य बाधक हो, हम उसे सत्य मानने को तैयार नहीं हैं। गोस्वामी जी ने कह दिया कि धनुष तोड़ने की बात तो दूर रही, ये बेचारे तो उसे उठा भी नहीं सके। रहु चढ़ाउब तोरब भाई, तिलु भरी भूमि न सके छड़ाई। यह बहुत बढ़िया बात है कि तोड़ने से पूर्व धनुष को उठाना होगा। कर्म के साथ भी यही समस्या है कि कर्म में जो भार है, उसे उठाने की कला का ज्ञान हमें है कि नहीं, और वह कला क्या है, इसका दर्शन भगवान राम अपने चरित्र के माध्यम से कराते हैं। यंत्रों के माध्यम से बड़े बड़े सामान एक स्थान से दूसरे स्थान पर उठाकर पहुँचा दिए जाते हैं। यद्यपि वहाँ पर भी यंत्र को चलाने वाला कोई ना कोई व्यक्ति ही दिखाई दे रहा है, पर विचित्रता यह है कि इतने बड़े बड़े बोझ उस व्यक्ति के द्वारा इधर से उधर किए जाते हैं, लेकिन उस व्यक्ति को रंच मात्र भी थकान की अनुभूति नहीं होती, क्योंकि वह बोझ स्वयं ना उठा करके यंत्रों के माध्यम से उसे उठाता है। ठीक इसी प्रकार से कर्म करते समय जब व्यक्ति अपने सिर पर कृतित्व का बोझ लाद लेता है, तब वह थकता है। अगर कर्म के मूल में मैं कर रहा हूँ की भावना होगी तो फिर थकने वाला भी मैं ही होगा। पर भगवान ने ऐसी कला बताई कि जिससे कर्म तो हो पर बोझ का अनुभव ना हो। किंतु ये राजा बेचारे तो अपना अपना क्षुद्र मय लेकर आए हुए थे। ये लोग क्या उठा पाते धनुष को? यहाँ पर तीन तीन कार्य करने हैं। एक तो धनुष को उठाना है, दूसरा धनुष को खींचना है और फिर उसे तोड़ना है। इस तरह यह धनुर्भंग तीनों योगों, ज्ञान, कर्म तथा भक्ति का समन्वय है। कर्म योग का रहस्य धनुष को उठा लेने में है, भक्ति योग का रहस्य इसे खींच लेने में है, क्योंकि संसार की ओर से मन को खींचकर जो भगवान की ओर ले जाने की कला है, वही भक्ति योग है और ज्ञान योग है धनुष को तोड़ देना। लेकिन ये राजा तीनों में ही कोरे हैं। वे तो अहंकारी हैं, इसलिए उठाना, चढ़ाना और तोड़ना तो दूर रहा, तिल भर भूमि न सके छुड़ाई, उसे एक तिल भर भी नहीं उठा सके। भगवान राम ने उस धनुष को तोड़ दिया, क्योंकि न तो उनमें कृतित्व है, न ही फलाकांक्षा। कर्म फलाकांक्षा यदि होती तो जिस समय जनक के बंदीगणों के द्वारा घोषणा हुई थी, उस समय तुरंत ही उठाकर वे धनुष को तोड़ देते, पर ऐसी व्याकुलता उनमें नहीं है। इसके विपरीत उस सभा के सब लोग व्याकुल और आश्चर्यचकित हैं, यह सोचकर कि राम उठते क्यों नहीं। भगवान राम का तात्पर्य है कि न मुझमें कृतित्व है और न फलाकांक्षा, तो फिर कर्म हो या ना हो, इसमें क्या अंतर पड़ता है। किंतु गुरु विश्वामित्र जी उन्होंने यह कला बता दी कि जिससे दोनों के बिना भी कर्म हो सकता है। यह संकेत गीता रामायण में तो मिलता ही है, पर इसे हम अपने जीवन में भी नित्य देख सकते हैं। जब व्यक्ति को सफलता मिल जाती है तो वह कहता है कि मैंने यह कार्य बड़ी कुशलता से किया, इसलिए मुझे सफलता मिल गई। पर प्रश्न यह है कि अगर वह सफलता पाने में इतना समर्थ है तो फिर कभी-कभी असफल भी क्यों हो जाता है? इसका क्या कारण है? इसका उत्तर यह है कि जो सफलता व्यक्ति को प्राप्त होती है, उसके पीछे वस्तुतः कई कारण जुड़े हुए हैं। इसमें देश, काल, व्यक्ति और प्रारब्ध की अनुकूलता तथा ईश्वर की अनुकूलता का प्रमुख सहयोग रहता है। इसी को रामचरितमानस की भाषा में कहा गया है कि अस संयोग ईस जब करई। ज्ञान दीपक प्रसंग में काकभुशुंडी जी ने ज्ञान के साधनों का वर्णन प्रारंभ करते हुए कहा कि सात्विक श्रद्धा धेनु के रूप में पहले ज्ञान आए, फिर चारा आए, अहीर आए, दूध दुहा जाए, दूध पकाया जाए, दही जमाया जाए तथा उसमें से घी निकाला जाए। पर आदि और अंत में इस बात की ओर संकेत अवश्य करते हैं कि कहीं हम यह न समझ लें कि ये सारे कार्य तो हम ही कर लेंगे। इसलिए पहली पंक्ति में याद दिलाते हैं कि सात्विक श्रद्धा धेनु सुहाई, जौ हरि कृपा हृदय बस आई। श्रद्धा तो चाहिए, पर भगवान जब कृपा करेंगे तभी श्रद्धा आएगी। भगवान की कृपा के बिना श्रद्धा कहाँ से आएगी? और कहते हैं कि अस संयोग ईस जब करई, अगर ईश्वर ऐसा संयोग बना दे, इसका अभिप्राय है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता सीमित है। विश्वामित्र जी काल तत्व के ज्ञाता हैं। विश्वामित्र जी जब भगवान राम को धनुष तोड़ने का आदेश देते हैं तो वहाँ पर शब्द लिखा हुआ है कि विश्वामित्र समझ गए कि अब धनुष टूटने का शुभ समय आ गया है। विश्वामित्र समय शुभ जानी, बोले अति स्नेहमय बानी। इसीलिए भगवान राम ने मुस्कुरा कर परशुराम जी से कहा, महाराज, मुझमें अगर धनुष तोड़ने की शक्ति होती तो क्या शुरू में ही नहीं तोड़ देता? वस्तुतः सत्य तो यह है कि वस्तु के टूटने का एक समय होता है और समस्या यह है कि अन्य राजा जब धनुष तोड़ने गए तब तक समय नहीं आया था, अतः नहीं टूटा। किंतु मुझे गुरुजी ने ऐसे समय भेजा जब उसके टूटने का समय आ गया था, इसलिए वह टूट गया। अतः लोगों को भले ही लगा कि मैंने तोड़ा, पर वस्तुतः मैं तोड़ने वाला नहीं हूँ।
विश्वामित्र जी ने आज्ञा भी यही दी कि उठहु राम भंजऊ भव चापा, राम उठो और कृतित्व रहित होकर कर्म करो। उन्होंने फलाकांक्षा वाली बात को भी बदल दिया। सीता को पाने के लिए तोड़ने में फलाकांक्षा की वृत्ति होती, पर गुरु जी ने कहा, नहीं नहीं, मैं जानता हूँ कि तुम फलाकांक्षा के लिए कर्म नहीं करोगे, क्योंकि महापुरुष दूसरों के कष्टों का निवारण करने के लिए कर्म करते हैं। इसलिए तुम जनक जी के कष्ट को मिटाने के लिए कर्म करना स्वीकार कर लो। उठहु राम भंजहु भव चापा, मेटहु तात जनक परितापा। भगवान राम यद्यपि धनुष तोड़ने को उठे, पर उनमें कृतित्व बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जहाँ पर कृतित्व होगा वहाँ हर्ष या विषाद दोनों में से एक अवश्य आए। पर यहाँ तो भगवान राम की स्थिति यह है कि सुनु गुरु वचन चरण सिरुनावा, हर्ष विषाद न कछु उर आवा। उनमें न तो हर्ष ही आया और न ही विषाद। किसी ने भगवान राम से कहा कि आपके मन में हर्ष तो आना ही चाहिए था, क्योंकि जो राजा धनुष तोड़ने जाते थे तब प्रारंभ में उनके मन में हर्ष आता था और जब नहीं टूटता था तो विषाद आ जाता था। आपको ऐसी अनुभूति क्यों नहीं हो रही है? भगवान राम ने कहा कि हर्ष या विषाद हो तो गुरु जी को हो, मुझे भला क्यों होगा, क्योंकि तुड़वाना अथवा न तुड़वाना तो उन्हीं का काम है। लक्ष्मण जी को शक्ति लगी और उपचार के बाद जब वे चैतन्य हुए तो सुग्रीव जी ने पूछ दिया कि जब आपकी छाती में शक्ति लगी तो आपको कितना कष्ट हुआ? लक्ष्मण जी ने कहा कि मैं क्या जानूं कितना कष्ट हुआ। सुग्रीव जी ने कहा, महाराज आपकी छाती में बाण लगा तो फिर और कौन जानेगा। हृदय घाव मेरे पीर रघुबीर, जाकर इनसे पूछिए कि कितना कष्ट हुआ। और दृष्टांत यह दिया कि मोहि कहा बूझत हो पुनि पुनि, पाठ अर्थ चर्चा की रही। तोता अगर बहुत बढ़िया श्लोक पढ़ रहा हो और आप तोते के पास खड़े होकर कहें कि भाई तोते, अब जरा तुम इस श्लोक का अर्थ भी बता दो, तो तोता तुरंत पढ़ाने वाले की ओर संकेत करके कह देगा कि अगर अर्थ जानना चाहते हो तो इनसे पूछो, मैं तो केवल रटी रटाई बात कह देता हूँ। फिर दूसरा दृष्टांत देते हुए उन्होंने कहा कि शोभा सुख क्षति लाहू भूपकन, केवल कांति मोल ही रही। किसी राजा के मुकुट में जड़ा हुआ हीरा अगर मुकुट से गिर जाए, चोरी चला जाए, तो दुख हीरे को होगा कि राजा को? वस्तुतः राजा को तो दुख होगा, क्योंकि हीरे को तो इसका भान भी नहीं है कि मेरा मूल्य क्या है और मुझे कौन सा स्थान दिया गया है।
गोस्वामी जी ने कहा कि भगवान में फलाकांक्षा तथा कृतित्व नहीं है, इसीलिए उनमें हर्ष विषाद भी नहीं है। अन्य राजाओं ने गर्जना की, पर भगवान राम ने गर्जना नहीं की। गर्जना करने की तो बात दूर, अपितु गोस्वामी जी ने कहा कि भगवान राम ने कब धनुष तोड़, इसको कोई देखने वाला भी वहाँ पर नहीं था। लेत चढ़ावत खेचत गाढ़े, काहू न लखा देख सब ठाड़े। तेही छन राम मध्य धनु तोरा, भरे भुवन धुनि घोर कठोरा। भगवान राम ने धनुष तोड़ा, पर उन्हें उसकी गवाही देने वाला कोई नहीं मिला। इसीलिए कई राजा तो झगड़ा करने के लिए तैयार थे। उन्हें लगा अगर इसने तोड़ा होता तो कम से कम कोई देखने वाला तो होता। किसी ने देखा नहीं और टूट गया, ऐसा भला कैसे हो सकता है। और जब चले तो अधीर होकर नहीं चले, बल्कि सहज ही चले सकल जग स्वामी, मत मंजू बर कुंजर गामी। सहज भाव से उठे, सहज भाव से चले, यही संतुलन है, यही अकृतित्व है, यही फलाकांक्षा का अभाव है। इसके पश्चात जनक नंदिनी श्री सीता उनके गले में जयमाल डालती हैं। भक्ति रूपा सीता को जीतकर भगवान श्री राघवेंद्र ले आते हैं। मानो गीता में भगवान कृष्ण ने अर्जुन को जो उपदेश दिया कि व्यक्ति को कैसे कर्म करना चाहिए, रामायण में भगवान राम ने अपने चरित्र के द्वारा उसे प्रत्यक्ष करके दिखा दिया। नारायण नारायण।